हेलो दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास है Infinix Note 12 Turbo और Infinix Note 12 और आज के शुरू में इन दोनों का एक छोटा सा कंपैरिजन करेंगे और बताएंगे कौन सा फोन अच्छा है, कौन सा फोन आपको बाय करना चाहिए और यहाँ पर जो है बजट के हिसाब से सही है कि नहीं। बात कर लेते हैं सबसे पहले Infinix Note 12 Turbo की। तो यहाँ पर आपको जो है मिल जाता है एक ही वेरिएंट आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जिसका प्राइस है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और Infinix Note 12 की बात करें तो इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, चार जी बी चौंसठ जी बी जिसका प्राइस है ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जिसका प्राइस है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो यहाँ पर जो है हायर वेरिएंट के ट्वेल्व का लीजिएगा तो ही सही है, छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी हज़ार रुपये ज़्यादा देकर, बाकी दोनों में दो हज़ार तक का डिफरेंट है। बाकी बात कर लेते हैं और क्या क्या यहाँ पर डिफरेंट देखने को मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो एक बार डिजाइन की तरफ लुक मारते हैं तो ये देख पा रहे यहाँ पर जो है एक आपको फुल्ली मैट फिनिश के साथ मिलता है और ऊपर ग्लॉसी फिनिश और कैमरा मॉड्यूल कुछ इस तरीके से चपटा हुआ है। और यहाँ पर जो है बात करें 12 टर्बो की तो यहाँ पर जो आपको डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा, थोड़ा सा टेक्सचर दिया गया है, मैट फिनिश यहाँ पर भी दिया गया है और ऊपर की तरफ कैमरा मॉड्यूल थोड़ा सा बढ़ा हुआ है। और कैमरा की बात करें तो दोनों में ही जो है रियर में आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिल जाता है, एफ वन पॉइंट सिक्स एपर्चर के साथ 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है और एक ए आई लेंस और क्वाड एलईडी फ्लैश देखने को मिलता है। तो कैमरा में यहाँ पर कुछ चेंजेस नहीं है, बस यहाँ पर जो है बैक डिजाइन में चेंज कर दिया गया है। साइड में दोनों के ही आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर, वॉल्यूम बटन देखने को मिलेंगे, ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं है। साइड्स में बात करें तो यहाँ पर जो है सिम ट्रे दिया गया है जहाँ पर डुअल सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। और नीचे की तरफ आपको सेम जगह पर जो है three point five mm jack, C type port, primary speaker और दोनों ही स्टीरियो स्पीकर को सपोर्ट करते हैं। दोनों का ही जो साउंड है वो एक जैसा है, यहाँ पर कुछ खास ज़्यादा चेंज नहीं है। दोनों में ही आपको 6.7 इंच के एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर जो डिस्प्ले क्वालिटी है दोनों का ही एक जैसा है, कुछ भी खास ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। यहाँ पर डिफरेंट आ जाता है प्रोसेसर में, Note 12 Turbo मिल जाता है आपको जी नाइन्टी सिक्स और वहीं बात करें Note 12 की तो यहाँ पर जी एटी एट मिलता है। बट यहाँ पर प्रोसेसर डिफरेंट है, बट काफ़ी कुछ मुझे जो है अच्छा लगा Note 12 में। यहाँ पर मैं Note 12 Turbo में गेम खेल रहा हूँ, जायरो यहाँ पर एनेबल है, बट अगर जायरो देखिएगा तो यहाँ पर जो है एनेबल होने के बावजूद नथिंग, मतलब इतना स्मूथली वर्क नहीं कर रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ जायरो एनेबल है कि नहीं। तो ये देख पा रहे होंगे जायरो मैंने ऑलवेज ऑन करके रखा हुआ है और यहाँ पर जो है जायरो वर्क एकदम अच्छे से नहीं कर रहा है, जबकि यहाँ पर मीडियाटेक है Helio G ninety six octa core chipset देखने को मिलता है। और गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको जो है लगभग लगभग जी एटी एट जैसा ही देखने को मिलता है, कुछ यहाँ पर खास ज़्यादा चेंजेस नहीं है। यहाँ पर मैं आपको ग्राफिक्स भी दिखा देता हूँ कितना तक जाता है। तो यहाँ पर जो आप स्मूथ में अल्ट्रा ले सकते हैं, एच डी में हाई ले सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर एच डी में हाई, स्मूथ में अल्ट्रा जा सकता है। तो बेसिकली टर्बो में जो है आपको जायरो वगैरह का सपोर्ट उतना अच्छा नहीं मिलता है। और यही ले लेते हैं Infinix Note 12 को, तो इसका जायरो आप देख पा रहे होंगे कितना स्मूथ है, ये देख पा रहे होंगे जायरो, ये देखिए काफ़ी स्मूथ है। और इनफैक्ट मैं यहाँ पर जो है काफ़ी इजीली जो है दौड़ के किसी भी प्लेयर को मार सकता हूँ, हालांकि मैं ही मर गया, बट यहाँ पर जो है जायरो काफ़ी स्मूथ है इसका। और इनफैक्ट ग्राफिक्स की बात करूँ तो आपको हूबहू सेम ग्राफिक्स देखने को मिलता है। ये देखिए ग्राफिक्स में कोई चेंजेस नहीं है, यहाँ पर जो एच डी हाई और स्मूथ पे यहाँ पर अल्ट्रा है, यानी कि दोनों में आपको 40 एफ पी एस मिल जाता है। बस यहाँ पर जो है प्रोसेसर अगर बोला जाए तो भाई यहाँ पर ऑप्टिमाइज काफ़ी बढ़िया है, जी एटी एट और जी नाइन्टी सिक्स उतने अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज नहीं है। और अगर बात करें गीकबेंच के स्कोर की तो यहाँ पर आप जो है क्लियर तौर पे देख पा रहे होंगे सिंगल कोर में यहाँ पर जो है note 12 का स्कोर आया है 372 और वहीं note 12 turbo की बात करें तो इसका स्कोर आया है 474, मतलब यहाँ पर 100 का डिफरेंट। और मल्टी कोर की बात करें तो यहाँ पर आप जो है पूरा उल्टा देख पा रहे होंगे, note 12 ने जो है 1344 और वही बात करें note 12 turbo की तो इसने जो है 1322, मतलब यहाँ पर जो है 22 ज़्यादा आया है मल्टी स्कोर का स्कोर note 12 का। तो आफ्टर ऑल इससे पता चल जाता है इन दोनों का जो प्रोसेसर है वो कितना एक जैसा है, यहाँ पर कुछ खास ज़्यादा चेंजेस नहीं है। और इवन यहाँ पर जो है इसमें आठ जी बी का रैम है और इसमें रैम है आपका जो है छः जी बी का, बट फिर भी देखिए यहाँ पर जो डिफरेंट मतलब गीकबेंच के स्कोर है वो आपके सामने है। और इनफैक्ट अगर इन दोनों के कैमरा एप्लीकेशन इंटरफेस को देखा जाए तो आपको लगभग लगभग हूबहू एक जैसा ही कैमरा इंटरफेस देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे दोनों में जो है short video, video, A I cam, beauty, portrait, super night mode, A R shot, slow motion, panorama, pro, document, time lapse, ये सारे फीचर देखने को मिलते हैं। और इवन यहाँ पर जो है थोड़ा सा आप डिफरेंट देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो है येलो वॉलपेपर है, जो yellow wallpaper exact yellow show कर रहा है वो है note 12 में, जैसे कि आप यहाँ पर कैमरा में देख पा रहे होंगे। और जबकि यहाँ पर note 12 turbo में जो है वाइटिश कर दे रहा है, मतलब यहाँ पर जो है अगर आप इन दोनों से फोटोज वगैरह क्लिक करते हैं, जैसे कि मैं अगर आपको यहाँ पर जो है लाइव फोटो क्लिक करके दिखाऊं तो एग्जैक्ट जो कलर है वो हमारा जो है note 12 कैप्चर कर रहा है। note 12 turbo जो है कलर थोड़ा सा जो है बूस्ट मतलब वाइटिश सा कर दे रहा है। और इवन यहाँ पर जो है मैं फ्रंट कैमरा को भी एनेबल कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये दोनों के फ्रंट कैमरा है। और स्क्रीन टोन की बात करूँ तो यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे जो एग्जैक्ट ब्लैक है वो आपको यहाँ पर जो है note 12 में देखने को मिल रहा है, और जबकि यहाँ पर note 12 turbo में जो है थोड़ा सा वाइटिश हो जा रहा है। मैं फोटो भी क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर फोटो भी आपको दिखा देता हूँ।
ये देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है कलर मेरे चेहरे का, मैं थोड़ा सा डार्किश हूँ, ब्राउनिश हूँ, तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर देखिए वाइटिश सा हो गया है और इनफैक्ट क्लियर ये फोटो है, ये फोटो नहीं आया है। तो ये बेसिकली इन दोनों में कैमरा में भी डिफरेंट है, क्योंकि जी नाइन्टी सिक्स मैंने बोला जैसे कि ऑप्टिमाइज नहीं है, और इवन यहाँ पर एक बहुत बड़ा मेजर जो है डिफरेंट है। हम सभी जो है वीडियोग्राफी वगैरह काफ़ी करते हैं, तो अगर मैं इन दोनों के वीडियो में आ जाता हूँ तो note 12 turbo जो कि आपका चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे पंद्रह हज़ार के आसपास आता है, बट यहाँ पर कोई भी स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट नहीं दिया गया, मतलब यहाँ पर स्टेबलाइजेशन है ही नहीं। और जबकि मैं अगर यहाँ पर दिखाऊँ आपको जो है note 12 का, तो यहाँ पर जो आपको स्टेबलाइजेशन देखने को मिलता है। ये देखिए यहाँ पर जो है स्टेबलाइजेशन दिया गया है, अल्ट्रा स्टेबलाइजेशन ऑन, तो ये भी एक बड़ा डिफरेंट हो जाता है। और इवन इन दोनों के फ्रंट कैमरा की बात करें तो यहाँ पर जो है फ्रंट कैमरा में भी यहाँ पर स्टेबलाइजेशन नहीं है, जबकि इसमें जो है फ्रंट कैमरा में भी स्टेबलाइजेशन दिया गया है। तो कैमरा मॉड्यूल में भी काफ़ी बड़ा डिफरेंट होता है, जैसे कि मैंने बताया आपको गेमिंग में डिफरेंट, कैमरा मॉड्यूल में डिफरेंट। तो ऑब्वियसली अब आपको धीरे धीरे समझ आ रहा होगा कि कौन सा वाला वेरिएंट आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो बेसिकली जो है जी नाइन्टी सिक्स, जी एटी एट इन दोनों में कुछ खास ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। दोनों में ही फाइव थाउजेंड मिलियन पावर बैटरी दिया गया है थर्टी थ्री वॉट के फास्ट चार्जर के साथ, और चार्जिंग टाइम लगभग दोनों का एक जैसा ही है, कुछ खास ज़्यादा चेंजेस नहीं है। बाकी यहाँ पर सॉफ्टवेयर में चेंजेस देखने को मिलता है। Note 12 Turbo में आपको एंड्रॉइड 12 दिया गया है, note 12 में आपको एंड्रॉइड 11 दिया गया है, बट note 12 में बोला गया है जल्दी एंड्रॉइड 12 का अपडेट मिल जाएगा। और इवन यहाँ पर जो है इन दोनों में कस्टम स्किन भी देखने को मिलता है जो कि है XOS, और यहाँ पर जो है note 12 turbo मिल जाता है XOS 10.6.0 का अपडेट, लेटेस्ट, लेटेस्ट अपडेट मतलब इसने कैच किया है। और वहीं पर बात करते हैं XOS 10.0.0, तो ये थोड़ा आउटडेटेड है, बट यहाँ पर जो है फीचर वाइज अगर देखा जाए तो दोनों फ़ोन के फीचर्स आपको यहाँ पर जो है सेम देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। बाकी दोनों में जो डायलर दिया जाता है वो इन्फिनिक्स का खुद का अपना डायलर दिया गया है, यहाँ पर डायरेक्ट वीडियो कॉल कर सकते हैं, इवन कॉल रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर जो है सामने वाला को पता नहीं चलेगा आप कॉल रिकॉर्ड कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर गूगल डायलर नहीं दिया गया है। बाकी यहाँ पर जो है सेटिंग्स पे आपको सब कुछ एक जैसा ही देखने को मिलता है, कुछ खास ज़्यादा स्पेक्स के मामले में डिफरेंट नहीं है। फीचर वीडियो मैंने बना कर रखा है, अनबॉक्सिंग वीडियो भी काफ़ी कुछ आपको मिल जाएगा, आई बटन पर लिंक है, जाकर चेक कर सकते हैं इन दोनों के बारे में। बाकी यहाँ पर मुझे जो खास ज़्यादा डिफरेंट लगा वो है यहाँ पर जो है पावर या फिर परफॉर्मेंस को लेकर। यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो note 12 जो है वो बेटर परफॉर्म कर रहा है note 12 turbo के मुकाबले। अगर यहाँ पर जो है आप note 12 में गेमिंग खेलते हैं तो यहाँ पर जायरो का सपोर्ट आपको बेटर मिल जाता है, जिससे आप जो है काफ़ी अच्छे अच्छे जो है किल वगैरह कर सकते हैं। बहुत जन जायरो को जो है एनेबल करके खेलते हैं और note 12 में जो है टर्बो में जो है जायरो नहीं मिलता है, भले ही इसमें आठ जी बी का रैम दिया गया, बट यहाँ पर जो है आपको जायरो का सपोर्ट मिलता तो है बट उतने अच्छे तरीके से काम नहीं करता है। कैमरा में स्टेबलाइजेशन आपको note 12 में मिल जाता है, मतलब अगर वीडियो वगैरह आप रिकॉर्ड करें तो स्टेबलाइजेशन आपको जो है यहाँ पर note 12 में मिलेगा। Note 12 Turbo में स्टेबलाइजेशन नहीं है, हाल फिलहाल में ही एक अपडेट आया था बट फिर भी यहाँ पर जो है स्टेबलाइजेशन हमें देखने को नहीं मिला। दोनों ही फ़ोन में जो है फाइव थाउजेंड मिलियन पर बैटरी दिया गया है और चार्जिंग टाइम लगभग one hour fifty one minute के आसपास है दोनों ही फ़ोन का। कुछ थोड़ा उन्नीस बीस था, बाकी यहाँ पर जो है कुछ खास ज़्यादा यहाँ पर चार्जिंग टाइम को लेकर चेंजेस नहीं है। डिस्प्ले एक जैसा है, प्रोसेसर यहाँ पर जो है मैं बोलूँगा मीडियाटेक जी नाइन्टी सिक्स या फिर जी एटी एट दोनों ही एक जैसे ही है, कुछ खास ज़्यादा यहाँ पर डिफरेंट नहीं है। और इवन यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सेंसर्स की तो दोनों ही फ़ोन में आपको जो है सेंसर सेम मिल जाता है, कुछ भी खास ज़्यादा यहाँ पर जो है सेंसर में डिफरेंट नहीं है। सेंसर्स के मामले में यहाँ पर दोनों ही फ़ोन में कंजूसी नहीं किया गया है। तो आफ्टर ऑल देखा जाए तो यहाँ पर जो है आप चॉइस के हिसाब से ले सकते हैं। भाई मुझे यहाँ पर जो है note 12 काफ़ी बढ़िया ऑप्टिमाइज मिला note 12 turbo के मुकाबले में भी। हो सकता है यहाँ पर जो है एंड्रॉयड 12 दिया गया है, साथ साथ एक खुद का एक कस्टम स्किन थोड़ा अपडेटेड वर्जन दिया गया है 10.6.0, जिस वजह से यहाँ पर जो है कुछ ऑप्टिमाइज जो है सही तरीके से नहीं हुआ है। और जबकि note 12 में जो है पुराना एंड्रॉयड वर्जन 11 दिया गया है, जिस वजह से यहाँ पर ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी सही है। और इसमें अगर एंड्रॉयड 12 का डायरेक्ट अपडेट आता है तो यहाँ पर जो आपका पिछला जो भी जायरो वगैरह था वो सब कुछ सेम वर्क करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है पहले से ही ये फ़ोन ऑप्टिमाइज होके आ रहा है और इसमें 12 भी जो है ऑप्टिमाइज होने के बाद ही सपोर्ट मिलेगा। तो आफ्टर ऑल अगर देखा जाए तो मेरे हिसाब से जो है note 12 लेना बेटर ऑप्शन रहेगा। आपका दो हज़ार रुपये का बजट भी होगा और यहाँ पर एक्सटेंड भी कर सकते हैं रैम, तो आप यहाँ पर जो है रैम को भी एक्सटेंड कर लीजिएगा पाँच जी बी, कोई यहाँ पर जो है दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको जो ये बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। और टर्बो अगर लीजिएगा तो भाई यहाँ पर आपको थोड़ा सा पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा, दो हज़ार रुपये। और यहाँ पर डिसएडवांटेज ही डिसएडवांटेज है, जैसे कि मैंने आपको बताया कैमरा में स्टेबलाइजेशन नहीं है, कलर वगैरह यहाँ पर एक्यूरेट नहीं देता है। और इवन यहाँ पर जो है गेमिंग में अगर आप देखिएगा तो जायरो का सपोर्ट सही तरीके से यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। बाकी यहाँ पर जो है साउंड यहाँ पर दोनों का ही एक जैसा है, एमोलेड डिस्प्ले तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट दिया गया है, क्योंकि दोनों में स्टीरियो स्पीकर दिया गया है। आप अनबॉक्सिंग देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा यहाँ पर जो है कैसा है दोनों फ़ोन। बाकी यही था एक छोटा सा कंपैरिजन वीडियो, होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, साथ साथ चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ। बाकी जो है इन दोनों से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, जहाँ पर मैं काफी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करने का एक फायदा होगा, डायरेक्टली आप उससे कम्युनिकेट कर पाएगा, चैट कर पाएगा, स्क्रीनशॉट वीडियो रिकॉर्ड करके भेज पाएगा, जिससे मैं आपके प्रॉब्लम को सोल्यूशन ईजिली कर पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डेफिनेटली फॉलो कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।